फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel LKB study channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम लाए हैं आपके लिए शेषफल प्रमेय से गुणनखंड करना। आज के इस वीडियो में हम क्या सीखेंगे? शेषफल प्रमेय से गुणनखंड करना। जो शेषफल प्रमेय से हम गुणनखंड करते हैं उसके कितने मेथड होते हैं? दो मेथड होते हैं और दोनों ही इजी होते हैं। मगर ये जो टॉपिक है शेषफल प्रमेय से गुणनखंड करना काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेथड फर्स्ट। और इसमें हमने पहला क्वेश्चन लिया है x cube plus six x square plus twelve x plus eight. इसके हमें क्या करने हैं? गुणनखंड करने हैं। किस विधि से करने हैं? शेषफल प्रमेय से। कौन से मेथड से? मेथड फर्स्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके फैक्टर करना। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है? सबसे पहले हमें इसमें x की वैल्यू रखनी होती है अपने आप से। पहले हम वन रखते हैं, वन पर चेक करते हैं कि इसकी वैल्यू ज़ीरो हो रही है या नहीं हो रही है। फिर माइनस वन रखते हैं, टू रखते हैं, माइनस टू रखते हैं। ऐसी आगे हम रखते रहेंगे तब तक जब तक हमें इसकी वैल्यू ज़ीरो ना मिल जाए। ऐसे हम थ्री रख सकते हैं, माइनस थ्री रख सकते हैं। तो हम सबसे पहले क्या रख के देखते हैं? एक्स की वैल्यू वन। इस पर हम एक्स की जगह सबसे पहले क्या रखेंगे? वन रखेंगे। तो ये वन का क्यूब हो जाएगा, प्लस सिक्स इंटू वन का स्क्वायर हो जाएगा, plus twelve into one plus eight. तो वन का क्यूब वन, सिक्स, ये six plus twelve plus eight, twelve और एट ट्वेंटी और ये ट्वेंटी सेवन। इसकी वैल्यू वन रखने पे तो ज़ीरो हुई नहीं। फिर हम क्या रखेंगे? माइनस वन एक्स की जगह। अब एक्स की जगह इसमें क्या रखेंगे? माइनस वन। तो माइनस वन की power three, six, minus one की power two plus twelve into minus one plus eight, minus one का cube minus one plus six into minus one का square one plus minus minus twelve one से ट्वेल्व प्लस एट, ट्वेल्व और वन थर्टीन और एट और सिक्स फोर्टीन। और x equal to minus one पे भी इसकी वैल्यू ज़ीरो नहीं हुई, ऐसे ही इसकी वैल्यू टू पर भी ज़ीरो नहीं होगी। अब हम क्या रख के देख ले रहे हैं? X equal to minus two. अब यहाँ हम एक्स की जगह क्या रखेंगे? माइनस टू। अब जब हम एक्स की जगह रखेंगे माइनस टू तो ये हो जाएगा माइनस टू की power three plus six, minus two की power two plus twelve into minus two plus eight. हमने एक्स की जगह क्या रख दिया? माइनस टू। अब माइनस टू का क्यूब हमारा minus eight plus six into minus two का square four plus minus minus twelve two से twenty four plus eight, twenty four और एट हमारा कितना हो जाएगा? थर्टी टू। दोनों माइनस के हैं, माइनस माइनस क्या हो जाएगा हमारा? प्लस आएगा किसका? माइनस का। अब सिक्स फोर से ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और एट थर्टी टू, ये प्लस माइनस के आपस में कैंसिल। यानी कि जब हमने x की वैल्यू माइनस टू रखी इस व्यंजक में, x की वैल्यू कितनी रखी? माइनस टू, तो इसकी वैल्यू क्या हो गई? ज़ीरो हो गई। जब x की वैल्यू माइनस टू रखने पर इसकी वैल्यू ज़ीरो हुई है तो हम क्या कहेंगे? अतः x plus two, ये माइनस टू इधर आ, माइनस टू इधर आ किसका हो जाएगा? प्लस का। हम यहाँ लिखेंगे अतः x plus two व्यंजक X cube plus six x square plus twelve x plus eight का एक गुणनखंड है, एक गुणनखंड है। हमने क्या, हमने इस व्यंजक का क्या x plus two क्या आ गया हमारा, इस व्यंजक का एक गुणनखंड आ गया। अब इसके और भी होंगे फैक्टर, ये तो हमारे सिर्फ एक आया है। अब हमें क्या करना है, जो ये x plus two आया इसका एक गुणनखंड, इससे हमें इसे क्या करनी है, डिवाइड करनी है। तो x plus two से हमें किस में करनी है divide, x cube plus six x square plus twelve x plus eight में। इसमें हमें क्या करनी है, एक्स क्यूब से डिवाइड करनी है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर की जब एक्स से होगी तो एक्स क्यूब, एक्स स्क्वायर की जब टू से होगी तो ये टू एक्स स्क्वायर, यहाँ माइनस यहाँ भी माइनस, और ये आपस में cancel, six x square minus two x square, ये कितना हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर। अब क्या नोट होगा ट्वेल्व एक्स। अब हम यहाँ पर क्या लिखेंगे फोर एक्स, फोर एक्स की जब एक्स में मल्टीप्लाई होगी तो four x square, four x की जब टू में होगी तो यहाँ हमारा एट एक्स। अब फिर से यहाँ माइनस यहाँ माइनस, ट्वेल्व में से एट जाएगा जब हमारा फोर एक्स, अब हमारा क्या नोट होगा इधर एट। अब हम यहाँ पर क्या लिखेंगे फोर लिखेंगे, क्या लिखेंगे फोर, फोर की एक्स में होगी तो फोर एक्स और फोर टू ज़ा एट, अब यहाँ माइनस यहाँ भी माइनस, अब ये दोनों कैंसिल। तो यानी कि ये जो हमारा व्यंजक था x cube plus six x square plus twelve x plus eight की गुणनखंड क्या हो गए, एक तो हमारा एक्स प्लस टू पहले आ चुका है और दूसरा क्या है x square plus four x plus fourteen. अब अगर इसके भी हो रहे हैं गुणनखंड तो हमें इसके भी करने हैं, अगर इसके नहीं हो रहे हैं तो ये इसके क्या हो जाते हैं गुणनखंड। अब देखते हैं पहले इसके हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। अब हमें क्या चेक करना है कि इसके हो रहे हैं या फैक्टर नहीं हो रहे हैं। तो ये हमारा एक्स प्लस टू तो ऐसे ही रहेगा। फोर को हम क्या लिख सकते हैं, फोर के जब हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो क्या होंगे टू इंटू टू, तो ये एक्स स्क्वायर ऐसे ही इस यहाँ पर क्या है ये हमारा, यहाँ पर है हमारा फोर एक्स है, ये फोर्टीन एक्स नहीं है, ये है x square plus four x plus four है ये हमारा। इस फोर एक्स की जगह हम क्या लिख सकते हैं two x plus two x, ये प्लस फोर हमारा ऐसे ही। अब ये एक्स प्लस टू हमारा ऐसे ही रहेगा, इन दोनों में हमारा क्या कॉमन है एक्स कॉमन है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा एक्स प्लस टू। इन दोनों में हमारा टू कॉमन है, ये हमारा एक्स प्लस टू, अब ये एक्स प्लस टू हमारा ऐसे ही, इन दोनों में फिर से एक्स प्लस टू कॉमन है, तो एक एक्स प्लस टू ये बचा। तो इस व्यंजक के हमारे गुणनखंड क्या हो गए, ये हो गए। चाहें तो ये तीन बार लिखा है आपस में किस में है मल्टीप्लाई में, तो ये एक्स प्लस टू की होल पावर थ्री हो जाएगा। ये इस व्यंजक के क्या हो गए गुणनखंड हो गए। किस विधि से निकाले हमने अभाज्य गुणनखंड, ये हमने किस विधि से निकाले शेषफल प्रमेय से।
Question number two, question number two क्या है, x cube minus x square minus thirteen x minus three. इसके हमें क्या करने हैं, गुणनखंड करने हैं। किस विधि से, शेषफल प्रमेय से। अब इसके लिए हमें सबसे पहले क्या दे, देखना है कि x की किस वैल्यू पर इसकी वैल्यू क्या हो जाती है, ज़ीरो। जैसे हमें x की जगह पहले वन रख के देखना है, अगर इसकी वैल्यू ज़ीरो होती है तो ठीक है, वरना माइनस वन रखेंगे, फिर टू रखेंगे, फिर माइनस टू रखेंगे, फिर थ्री रखेंगे, फिर माइनस थ्री, ऐसे ही आगे रखते रहेंगे। तो हम सबसे पहले क्या रख के देख ले रहे हैं, हम सबसे पहले वन रख के देखते हैं। इसमें x की जगह क्या वन, तो ये हो जाएगा वन का क्यूब माइनस वन का square minus thirteen into one minus three, one का cube one minus one minus thirteen minus three, thirteen और थ्री सिक्सटीन, ये हमारा कितना हो जा रहा है सिक्सटीन, ये आपस में कैंसिल। तो यानी कि x equal to जब वन रखा तो इसकी वैल्यू ज़ीरो नहीं हो हुई। ऐसी x की वैल्यू जब हम माइनस वन रखेंगे फिर भी इसकी वैल्यू ज़ीरो नहीं होगी। और टू रख के देख ले रहे हैं x equal to to, जब हम टू रखेंगे तो टू की पावर थ्री, टू का square minus thirteen into two minus three, two का क्यूब एट, टू का स्क्वायर फोर, थर्टीन टू जो ट्वेंटी सिक्स माइनस थ्री, ये भी नहीं हो रही है ज़ीरो एक्स की वैल्यू जब हमने टू रखी। अब हम क्या रख के देखेंगे, x की जगह, x की जगह हम देखते हैं माइनस थ्री रख के। अब जब x की जगह हम क्या रखेंगे, माइनस थ्री रखेंगे। आपको, आपको सब चेक करना है, पहले वन रखना है, फिर माइनस वन रखना है, फिर टू रखना है, फिर माइनस टू रखना है, फिर थ्री रखना है। मैं क्या देख ले रहा हूँ रख के, x की जगह माइनस थ्री, ताकि जल्दी हो जाए। जब x की जगह मैं क्या रखूँगा इसमें माइनस थ्री, तो ये माइनस थ्री की पावर थ्री, माइनस थ्री का square minus thirteen into minus three और माइनस थ्री, माइनस थ्री का क्यूब ये हमारा कितना हो जाएगा minus twenty seven, minus three का स्क्वायर माइनस नाइन, और ये माइनस माइनस प्लस थर्टीन किससे मल्टीप्लाई होगी तो थर्टी नाइन और माइनस थ्री, और माइनस थ्री और minus twenty seven minus thirty, minus thirty और ये minus thirty nine, minus thirty nine और ये प्लस थर्टी नाइन आपस में कैंसिल। यानी कि जब हमें x की वैल्यू कितनी रखी माइनस थ्री, तो इसकी वैल्यू क्या हो गई ज़ीरो हो गई इस व्यंजक की। तो हम क्या लिखेंगे, अतः x प्लस थ्री, अतः x प्लस थ्री व्यंजक x cube minus x square minus thirteen x minus three का एक गुणनखंड है, एक गुणनखंड है। अब हमें क्या क्या करना है, x प्लस थ्री से इस व्यंजक में क्या करनी है, डिवाइड करनी है, भाग करनी है। तो x प्लस थ्री से हम इसमें क्या करेंगे, भाग करेंगे किसमें, x cube minus x square minus thirteen x minus three. अब यहाँ हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, यहाँ हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर। क्यों, जब एक्स स्क्वायर की जब एक्स से मल्टीप्लाई होगी तो हमारा क्या हो जाएगा एक्स क्यूब, एक्स स्क्वायर की जब इसमें होगी तो ये हमारा थ्री एक्स स्क्वायर। अब यहाँ माइनस, यहाँ भी माइनस, ये आपस में cancel, minus x square minus three x square, ये कितना हो जाएगा माइनस फोर एक्स स्क्वायर, अब हमारा क्या नोट होगा, माइनस थ्री एक्स। अब हम यहाँ क्या लिखेंगे, minus four x. Minus four x की जब एक्स में होगी तो हमारी minus four x square, minus four x की जब इसमें होगी तो माइनस ट्वेल्व एक्स। अब ये क्या हो जाएगा प्लस, ये भी क्या हो जाएगा plus, minus thirteen x plus twelve x, ये हमारा कितना हो जाएगा माइनस एक्स। अब क्या नोट होगा हमारा माइनस थ्री। अब हम यहाँ क्या लिखेंगे, माइनस का वन, माइनस का वन की जब एक्स में होगी तो माइनस एक्स, माइनस के वन की जब प्लस थ्री में होगी तो माइनस थ्री। अब ये हमारे प्लस, ये हमारे प्लस, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए। तो ये जो व्यंजक था हमारा x cube minus x square minus thirteen x minus three equal to, इसके हमारे फैक्टर क्या हुए, इसके हमारे गुणनखंड एक तो हमारा पहले से ही आ चुका है इसका एक्स प्लस थ्री, दूसरा क्या है हमारा x square minus four x minus one. अगर इसके भी होंगे हमारे गुणनखंड तो हमें इसके भी करने हैं, अगर नहीं होंगे तो यहीं हमें छोड़ देना। इसके आगे फैक्टर नहीं होंगे तो इस व्यंजक के यही हमारे क्या हो गए, गुणनखंड हो गए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम मेथड सेकंड से करके देखेंगे। शेषफल प्रमेय से फैक्टर करने के कितने मेथड होते हैं, दो मेथड होते हैं। मेथड फर्स्ट से अभी हमने किए थे, अब ये कौन सा हमारा मेथड सेकंड। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हम वो किस मेथड से करेंगे, मेथड सेकंड। तो चलिए स्टार्ट करने हैं। मेथड से, मेथड सेकंड में भी हमें सबसे पहले तो यही चेक करना है कि x की किस वैल्यू पर इस व्यंजक की वैल्यू क्या हो जाती है, ज़ीरो। इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, सबसे पहले वन रख के देखते हैं, फिर माइनस वन रख के देखते हैं, फिर टू रख के देखेंगे। ऐसे ही सीरियल से हम रख के देखते रहेंगे। वन रखेंगे, माइनस वन रखेंगे, टू रखेंगे, माइनस टू रखेंगे, थ्री रखेंगे, माइनस थ्री, जिस पे भी इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाती। तो इसकी जो ये व्यंजक है इसकी जो वैल्यू हमारी ज़ीरो होगी एक्स की जगह कितना रख के, फाइव रख के। तो मैं इन सबसे चेक नहीं मतलब कर रहा हूँ कि किससे इसकी ज़ीरो होगी। मैं डायरेक्ट क्या रख के देखता हूँ, एक्स की जगह, एक्स की जगह क्या रख के देखता हूँ, फाइव रख के देखता हूँ। यहाँ मैं एक्स की जगह क्या रख के देखता हूँ, फाइव रख के देखता हूँ। तो जब एक्स की जगह मैं फाइव रखूँगा तो ये फाइव का क्यूब और ये थ्री ऐसे ही एक्स की जगह फाइव का square minus nine into five और ये माइनस फाइव, और फाइव का क्यूब हमारा कितना होता है one twenty five minus three into five का square twenty five, nine five से फोर्टी फाइव और ये माइनस फाइव, ये one twenty five, twenty five की मल्टीप्लाई किससे होगी, इस इससे तो seventy five minus forty five minus five minus fifty, ये वन ट्वेंटी फाइव ऐसे ही minus seventy five minus fifty, ये हमारा कितना हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी फाइव, ये आपस में कैंसिल तो इक्वल टू क्या हो गया ज़ीरो। यानी कि जब हमें x की वैल्यू फाइव रखी तो इस व्यंजक की वैल्यू क्या हो गई ज़ीरो, तो x ये फाइव, फाइव इधर आगे हमारे किसका हो जाएगा माइनस का होगा। यानी कि x की वैल्यू फाइव रख के इस व्यंजक की वैल्यू क्या हो रही है ज़ीरो, तो हम कहेंगे अतः x minus five, अतः x minus five व्यंजक X cube minus three x square minus nine x minus five का एक गुणनखंड है, का एक गुणनखंड है। जब x की x minus five इसका क्या हो गया, गुणनखंड क्या हो गया। अब इतना तो हमने पहले मेथड में भी ऐसे ही बिल्कुल सेम किया था। अब क्या करना है, इसमें हमें अब ये दे, देखना है सेकंड मेथड में कि x की हाईएस्ट पावर क्या है। x की हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री है। थ्री है तो ये जो हमारा एक फैक्टर आया इसे हम कितनी जगह लिखेंगे, थ्री जगह रखेंगे, थोड़ा गैप रख के, x minus five, x minus five, x minus five. अब हमें इस पर करनी है मल्टीप्लाई इन तीनों में। क्या देख के करनी है कि हमारा ये आ जाए। जैसे पहले यहाँ एक्स क्यूब है, यहाँ कितना है पहले एक्स क्यूब है, तो एक्स क्यूब यहाँ कब आएगा, जब यहाँ एक्स स्क्वायर लिखूं, जब एक्स स्क्वायर की एक्स में मल्टीप्लाई होगी तो हमारा यहाँ पे कितना आ जाएगा, एक्स स्क्वायर की जब एक्स में होगी तो एक्स क्यूब हो जाएगा, और एक्स स्क्वायर की जब माइनस फाइव में होगी तो हमारा minus five x, x square. तो एक्स क्यूब तो आ गया, यहाँ पर एक्स क्यूब था, फिर क्या है हमारा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, मगर यहाँ हमारे कितना आ रहा माइनस फाइव एक्स स्क्वायर। तो हम, हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, हम यहाँ लिखेंगे प्लस टू एक्स। क्यों लिखा हमने, क्योंकि जब अब ये टू एक्स के अंदर मल्टीप्लाई होगी तो ये हमारे कितना होगा टू एक्स स्क्वायर, और ये टू फाइव ज़ा टेन, माइनस कितना हो जाएगा ये टेन एक्स। अब ये एक्स क्यूब तो हमारा ऐसे ही रहेगा, ये माइनस फाइव एक्स स्क्वायर और माइनस टू एक्स स्क्वायर, ये हमारा कितना हो जाएगा minus three x square. First term ही आ गई हमारी, सेकंड टर्म ही। अब हमें लाना कितना माइनस नाइन एक्स, और हमारा यहाँ कितना माइनस टेन एक्स, तो यानी कि माइनस टेन एक्स है, हमें लाना कितना माइनस नाइन एक्स। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे वन। वन क्यों लिखा है हमने, वन की अब एक्स में जब मल्टीप्लाई होगी तो ये एक्स हो जाएगा, और वन की जब फाइव में होगी तो माइनस फाइव। अब ये माइनस टेन एक्स और एक्स ये हमारा कितना हो जाएगा माइनस नाइन एक्स, और ये माइनस फाइव हमारा ऐसे ही। तो हमने ये ऐसे नंबर, ऐसे नंबरों से मल्टीप्लाई की कि ये हमारा व्यंजक बन जाए। इसके बाद मल्टीप्लाई करने के बाद हमें क्या करना है, एक्स माइनस फाइव तीनों जगह है तो ये हम क्या ले लेंगे, कॉमन ले लेंगे। और इस वाली में क्या आएगा, जो ये हमारे बचे, यहाँ क्या बचा एक्स स्क्वायर, यहाँ हमारे क्या बचा प्लस टू एक्स, यहाँ हमारे क्या बचा प्लस वन। अब हमें क्या करना है, अगर इसके फैक्टर हो रहे हैं, ये जो हमारा सेकंड वाली ब्रैकेट में है तो इसके फैक्टर करने हैं, वरना ये जो व्यंजक है इसके यही हमारे क्या हो जाएंगे, गुणनखंड हो जाएंगे। मगर इसके हो रहे हैं फैक्टर तो हम इसके फैक्टर करेंगे। तो ये हमारा एक्स माइनस फाइव हमारा ऐसे ही रहेगा और ये एक्स स्क्वायर भी ऐसे रहेगा। अब, अब इस टू एक्स की जगह मैं क्या लिख दूंगा, एक्स प्लस एक्स, और ये प्लस वन हमारा ऐसे ही रहेगा। अब ये एक्स माइनस फाइव हमारा ऐसे ही, अब इन दोनों में हमारे क्या कॉमन है, x common है, तो ये हमारा x plus one आ जाएगा। इन दोनों में हमारे क्या कॉमन है, वन कॉमन है, तो ये हमारे क्या आ जाएगा, x plus one. अब ये हमारा x minus five ऐसे ही, अब इन दोनों में फिर से हमारे क्या कॉमन है, x plus one common है, तो हमने ले लिया। यहाँ हमारा क्या बचा, x plus one. तो ये जो हमारा व्यंजक है इसके गुणनखंड क्या हो गए, x minus five into x plus one into x plus one. ये हमने किस मेथड से कर रहे हैं, मेथड सेकंड। मेथड सेकंड किस विधि से कर रहे हैं, शेषफल प्रमेय से। क्वेश्चन टू, क्वेश्चन टू क्या हमारा x cube plus nine x square minus twenty x plus twelve. इसके हमें क्या करना है, गुणनखंड करने हैं। किस विधि से करना है, शेषफल प्रमेय। शेषफल प्रमेय की भी किस मेथड से, मेथड सेकंड से करने हैं। तो उसके लिए क्या करना है, हमें सबसे पहले यहाँ एक्स की एक ऐसी वैल्यू रखनी है जिससे इस व्यंजक की वैल्यू क्या हो जाए, जीरो हो जाए। जैसे हमें वन रख के देखना है, अगर वन से जीरो नहीं हो रही है, माइनस वन रख के देखना है, माइनस वन से जीरो नहीं हो रही, टू रख के देखना है, टू से भी जीरो नहीं हो रही है, तो हमें क्या रख के देखना है, माइनस टू। ऐसी हमें ये और भी वैल्यू रख के देखना है। तो मैं सबसे पहले क्या रख के देखूंगा, x की जगह वन रख के देखूंगा। इसमें जब मैं x की जगह वन रखूंगा तो ये क्या हो जाएगा, वन का cube plus nine into one का square plus twenty into one plus twelve. One का क्यूब वन, ये नाइन का square nine plus twenty plus twelve, ये नाइन और वन टेन हो जाएगा, टेन और ट्वेंटी थर्टी, थर्टी और ये ट्वेल्व फोर्टी टू। यानी कि x की वैल्यू जब हमने वन रखी तब तो इसकी वैल्यू जीरो नहीं हुई इस व्यंजक की। अब हम क्या रख के देखेंगे, x की जगह माइनस वन, तो ये माइनस वन की power three plus nine into minus one की power two plus twenty into minus one plus twelve. हमने यहाँ एक्स की जगह कितना रख दिया, माइनस वन। अभी माइनस वन की power three minus one plus nine into minus one की power two one plus minus minus twenty one से ट्वेंटी प्लस ट्वेल्व, ट्वेंटी और ये हमारा वन, ट्वेंटी और ये हमारा वन, ये हमारा कितना हो जाएगा, माइनस का ट्वेंटी वन। ये माइनस वन और minus twenty minus twenty one और ये नाइन और ट्वेल्व ट्वेंटी वन, ये आपस में कैंसिल। यानी कि जब हम x की जगह कितना रखा, माइनस वन रखा, तब इस व्यंजक की वैल्यू क्या हो गई, जीरो हो गई। जब x की वैल्यू माइनस वन रखने पर इस व्यंजक की वैल्यू क्या हो रही है, जीरो, तो हम तो हम क्या कहेंगे, अतः x plus one, x minus one रखा तो हम क्या कहेंगे, x plus one, अतः x plus one व्यंजक x cube plus nine x square plus twenty x plus twelve का एक गुणनखंड है, का एक गुणनखंड है। यानी कि अब अब हमें क्या करना है, ये जो x plus one है इसे हमें कितनी कितनी बार लिखना है, तीन बार, क्योंकि x की यहाँ हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री है। तो इस x plus one को हम कितनी बार लिखेंगे, तीन बार, x plus one, x plus one और x plus one. ये हमने कितनी बार लिख लिया इसे, तीन बार लिख लिया x plus one. अब हमें इसमें क्या करनी है, मल्टीप्लाई करनी है। क्या करके, क्या सोच करनी है, ये हमें लाना है कैसे भी मल्टीप्लाई करके इन तीनों में। पहले हम यहाँ मल्टीप्लाई किससे करेंगे, एक्स स्क्वायर से। जब एक्स स्क्वायर से एक्स में होगी तो हमारे कितना आ जाएगा, तब हमारा एक्स क्यूब आ जाएगा, और एक्स स्क्वायर की जब वन से होगी तो हमारा एक्स स्क्वायर आ जाएगा।
एक्स स्क्वायर की जब एक्स से हुई तो एक्स क्यूब आ गया, एक्स स्क्वायर की जब वन से हुई तो एक्स स्क्वायर आ गया। यहाँ एक्स क्यूब लाना था, हमारा एक्स क्यूब आ गया। और यहाँ क्या आया, एक्स एक्स स्क्वायर, जबकि हमारा लाना कितना, नाइन एक्स स्क्वायर। यहाँ नाइन एक्स स्क्वायर तब आएगा जब यहाँ किससे मल्टीप्लाई करूँ मैं, एट एक्स से। जब एट एक्स के अंदर मल्टीप्लाई होगी तो हमारा यहाँ पर कितना आ जाएगा, जब एट एक्स की एक्स में होगी तो हमारे एट एक्स स्क्वायर, और एट एक्स की जब वन से होगी तो एट एक्स। ये एक्स स्क्वायर और ये एट एक्स स्क्वायर, ये हमारा कितना हो जाएगा, nine x nine x square, यानी कि एक्स क्यूब भी आ गया और नाइन एक्स स्क्वायर भी आ गया। अब यहाँ क्या आ रहा है, प्लस का एट एक्स, जबकि यहाँ हमें यहाँ कितना लाना है, ट्वेंटी एक्स। तो मैं यहाँ पर किससे मल्टीप्लाई करूँगा, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करूँगा। क्यों? क्योंकि जब ये ट्वेल्व के अंदर मल्टीप्लाई होगी तो ये ट्वेल्व एक्स आ जाएगा प्लस वन। अब ये एट एक्स और ट्वेल्व एक्स ये हमारा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एक्स, ये प्लस वन हमारा ऐसे ही, यानी कि एक्स क्यूब आ गया, नाइन एक्स स्क्वायर आ गया, प्लस का ट्वेंटी एक्स प्लस का वन, ये व्यंजक हमारा आ गया पूरा का पूरा। अब हमें क्या करना है, ये जो एक्स प्लस वन है ये हमारा यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो हम तीनों जगह से क्या ले लेंगे, कॉमन। तो यहाँ क्या बचा हमारा एक्स स्क्वायर, यहाँ क्या बचा एट एक्स, यहाँ क्या बचा हम प्लस का ट्वेल्व बचा। अब हमें क्या करना है, ये तो ऐसे ही रहेगा, अगर इस वाले के और फैक्टर हो रहे हैं यानी कि और गुणनखंड हो रहे हैं तो हमें उसके फैक्टर करने हैं। तो ये हमारा एक्स प्लस वन तो ऐसे ही रहेगा, ये एक्स स्क्वायर भी ऐसे रहेगा। इस एट एक्स की जगह मैं क्या लिख दूंगा, six x plus two x, और ये प्लस ट्वेल्व हमारा ऐसे ही रहेगा। अब ये एक्स प्लस वन ऐसे ही हमारा, ये प्रथम दो पदों में हमारा क्या कॉमन है एक्स, तो ये हमारा एक्स प्लस सिक्स। इन प्रथम दो पदों में क्या कॉमन है टू, तो ये हमारा क्या हो जाएगा एक्स प्लस सिक्स। अब ये हमारा एक्स प्लस वन हमारा ऐसे ही, एक्स प्लस सिक्स दोनों में कॉमन है, हमने ले लिया कॉमन। यहाँ क्या बचा एक्स बचा, यहाँ क्या बचा हमारा टू बचा। तो चाहें तो इसे आप सीरियल से लिख लें, पहले x plus one, x plus two, x plus six. ये इस व्यंजक के क्या हो गया, गुणनखंड हो गए। किस व्यंजक के, x cube plus nine x square plus twenty x plus twelve. अगर आपको अभी भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं।